जय हिंद साथियों, आज का सेशन जो देख रहे हैं यह प्रतियोगिता दर्पण का लेके आए हैं, जो सितंबर मासिक का है। यहाँ पे देख सकते हैं सितंबर 2023 का। इस सेशन में हम लोग करने वाले दोस्तों इसका जो Sar-sangrah होता है ना, उस Sar-sangrah को हम करने वाले हैं। Sar-sangrah जो 130 क्वेश्चन होता है उसे हम लोग कवर करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक लेके आएंगे ना दोस्तों, इस बुक को संपूर्ण हम लोग कवर करने वाले हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक आएगा इसमें जो ये है सामान्य एवं खेलकूद जो वार्षिकी है, इसको भी हम लोग कवर करेंगे इस नेक्स्ट जो सेशन आएगा इस सेशन में। लेकिन हम लोग 130 जो जीके जीएस होता है, जो एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन रहता है, उसे हम लोग कवर करने वाले हैं इस सेशन में। तो आप हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचेगा। तो देख सकते हैं, तो देख सकते हैं आ चुके हैं हम लोग जो Sar-sangrah है इसमें आते हैं, जिसमें पहला टॉपिक होता है भारतीय इतिहास एवं संस्कृति को कवर किया जाए। यहाँ पे देख रहे हैं ये सितंबर मासिक का है। भारतीय इतिहास एवं संस्कृति में आते हैं, जिसमें पहला क्वेश्चन है कि एक पुनर्विवाहित स्त्री के लिए प्रयुक्त शब्द सर्वप्रथम किस ग्रंथ में दिखता है? अथर्ववेद में दिखता है, जो सबसे नया वेद भी बोला जाता है इसको, सबसे पुराना ऋग्वेद को बोला जाता है। एक पुनर्विवाहित स्त्री के लिए प्रयुक्त शब्द सर्वप्रथम किस ग्रंथ में दिखता है? अथर्ववेद में। और मौर्यो, मौर्यों के समय कंटक शोधक जो है न्यायालय का न्यायाधीश किस नाम से जाना जाता था? प्रदेष्ट्रा के नाम से जाना जाता था। मौर्यों के समय जो कंटक शोधक न्यायालय का न्यायाधीश किस नाम से जाना जाता था? प्रदेष्ट्रा के नाम से जाना जाता था, जाना जाता था। हड़प्पा सभ्यता के किस नगर में चिनाई के कार्य में तक्षित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था? धौलावीरा में किया जाता था। हड़प्पा सभ्यता के किस नगर में चिनाई के कार्य में तक्षित प्रस्तर का प्रयोग कच्ची ईंटों के साथ किया जाता था? धौलावीरा में किया जाता था। और सम्राट अशोक की रानियों में किसका नाम उनके अभिलेख में उल्लेखित है? कारुवाकी जो उनकी रानी थी उनका नाम उल्लेख है उनके अभिलेखों में। सम्राट अशोक के रानियों में किसका नाम जो है अभिलेख में उनका उल्लेखित है? तो कारुवाकी। कादरी सिलसिले के सूफी संत लाहौर के मियां मीर किसके राज्यकाल से संबंधित थे? जहांगीर के शासनकाल से संबंधित थे। कादरी सिलसिले के सूफी संत लाहौर के मियां मीर वह किसके राज्यकाल से संबंधित है? जहांगीर के। किस ग्रंथ में कहा गया है कि जब कोई व्यक्ति संघ में प्रवेश पाता है तो वह वर्णविहीन हो जाता है? अंगुत्तर निकाय में बोला गया है जब कोई व्यक्ति संघ में प्रवेश पाता है तो वो वर्णविहीन हो जाता है, अंगुत्तर निकाय से पता चलता है। अशोक के उत्तराधिकारियों में से किसने देवानी प्रिय उपाधि का प्रयोग किया था? दशरथ किए थे। अशोक के उत्तराधिकारियों में से किसने देवानी प्रिय उपाधि का प्रयोग किया था? दशरथ किए थे। 1620 ईस्वी में जहांगीर ने किस सेनापति के नेतृत्व में सेनापति के नेतृत्व में कांगड़ा के विरुद्ध अभियान भेजा था? विरुद्ध अभियान भेजा गया था तो राजा विक्रमादित्य। 1620 में जहांगीर ने किस सेनापति के नेतृत्व में कांगड़ा के विरुद्ध अभियान भेजा था? तो राजा विक्रमादित्य के। नेक्स्ट क्या है कि चोलों के समय उर की कार्यकारिणी कहलाती थी। चोलों के समय उर की कार्यकारिणी क्या कहलाती थी? आलुंगनम कहलाती थी। क्या कहलाती थी? आलुंगनम। चोल सम, चोल प्रशासन में उदासीन वरियम किस विभाग से संबंधित था? विदेशी संबंध विभाग से संबंधित था। नेक्स्ट आते हैं राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन को देखा जाए। राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में है पहला क्वेश्चन है कि 1913 ईस्वी में Hindi association of the Pacific coast of America का अध्यक्ष कौन बना था? सोहन सिंह भकना बने थे। 1913 में Hindi association of the Pacific coast of America का अध्यक्ष कौन बने थे? सोहन सिंह भकना। नेक्स्ट है 1901 के सिंचाई आयोग के अध्यक्ष कौन था? सर सी स्कॉट मोनक्रिएफ थे। 1901 के सिंचाई आयोग के अध्यक्ष कौन था? सर सी स्कॉट मेनक्रिएफ थे। कोलकाता विश्वविद्यालय का प्रथम भारतीय कुलापति कौन बना था? आशुतोष मुखर्जी बने थे। कोलकाता विश्वविद्यालय का प्रथम भारतीय कुलापति कौन बने थे? उपकुलपति कौन बने थे? तो आशुतोष मुखर्जी। प्रथम अखिल भारतीय महिला सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? 1927 में हुआ था प्रथम भारतीय महिला सम्मेलन। भारत छोड़ो प्रस्ताव किस दिन पारित हुआ था? 8 अगस्त 1942 ईस्वी को भारत छोड़ो प्रस्ताव पारित हुआ था। गांधी द्वारा डांडी यात्रा शुरू कब की गई थी? तो 12 मार्च 1930 को डांडी यात्रा शुरू की गई थी गांधी जी के द्वारा। कैम्ब्रिज पैम्फलेट का शीर्षक था नाउ और नेवर। कैम्ब्रिज पैम्फलेट का शीर्षक क्या था? नाउ और never. Are we to live of, are we to live or perish for ever, are we to live or perish for ever था। 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना कहाँ हुई थी? दिल्ली में हुई थी हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना। किसने उदारवादी नेताओं की नीतियों को राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी है? बीजी तिलक बोले थे। किसने उदारवादी नेता की, उदारवादी नेताओं की नीतियों को राजनीतिक भिक्षावृत्ति की संज्ञा दी है? बीजी तिलक बोले हैं।
1924 में मुंबई 1924 में मुंबई में बहिष्कृत हितकारिणी सभा की स्थापना किसके द्वारा हुई थी? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा की गई थी बहिष्कृत हितकारिणी सभा। नेक्स्ट है भारतीय अर्थव्यवस्था एवं संविधान के बारे में देखा जाए कि भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है? अनुच्छेद इकसठ के द्वारा लगाया जाता है। और ये राष्ट्रपति पर महाभियोग किस देश से लिया गया है? तो यूएसए से लिया गया है, संयुक्त राज्य अमेरिका से। राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए अनुच्छेद के किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? अनुच्छेद दो सौ बावन के तहत। राज्यों द्वारा प्रार्थना करने पर भारत की संसद उन राज्यों के लिए किस अनुच्छेद के अंतर्गत कानून बना सकती है? अनुच्छेद दो सौ बावन में। प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई थी? तेरह मई उन्नीस सौ बावन को होती है प्रथम लोकसभा की पहली बैठक तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। किसी साधारण विधेयक को विधान परिषद अधिक से अधिक कितने दिनों तक रोक सकती है? चार माह तक रोक सकती है। एक विकास खंड पर पंचायत समिति होती है, एक प्रशासकीय अधिकरण होती है। मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? भाग तीन में वर्णित है मौलिक अधिकार। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? आयरलैंड से लिया गया है। गणतंत्र होता है राज्य जहां अध्यक्ष वंशानुगत रूप में न हो वो गणतंत्र होता है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठित प्रतिष्ठित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के आदर्शों की प्रेरणा कहाँ से मिली है? फ्रांस की क्रांति से मिली है। भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठापित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे का आदर्शों का प्रेरणा कहाँ से मिली है? फ्रांस की क्रांति से मिली है। नेक्स्ट है, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई है? दो सौ निन्यानवे रह गई है। अब नेक्स्ट आते हैं भारत एवं विश्व का भूगोल को देखा जाए। विषुव तब होता है जब सूर्य ऊर्ध्वार्ध डैश के ऊपर होता है, भूमध्य रेखा के ऊपर होता है। विषुव तब होता है जब सूर्य ऊर्ध्वार्ध किसके ऊपर होता है? भूमध्य रेखा के। अक्षांश का एक अंश किसके बराबर होता है? 111 किलोमीटर के बराबर होता है। अक्षांश का एक अंश कितने के बराबर होता है? 111 किलोमीटर के बराबर होता है। एड्रियाटिक की रानी किस शहर को कहते हैं? वेनिस को कहते हैं एड्रियाटिक की रानी। विश्व की सबसे लंबी भूमिय सीमा किन दो देशों के बीच है? कनाडा और यूएसए के बीच। कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के बीच है सबसे लंबी सीमा रेखा।
ओडर-नीसे लाइन किस देश के बीच की सीमा है? जर्मनी और पोलैंड के मध्य के बीच है ओडर-नीसे लाइन। चीन में डैश विश्व का सबसे लंबा मानव निर्मित जलमार्ग है, ग्रैंड नहर है। ग्रैंड नहर जो है चीन में विश्व का सबसे लंबा मानव निर्मित जलमार्ग है। रेखांछादन हॉर्सुर्स अथवा नक्शे पर खींची गई कृत्रिम रेखाएँ किसके बीच अंतरों के बारे में अनुमान लगाने में सहायता करती है? उच्चावचों की ढाल के में पता लगाती है। घास के खुले मैदान वेल्ड्स कहाँ पाए जाते हैं? अफ्रीका में पाए जाते हैं। विश्व की सबसे लंबी और सबसे गहरी रेल सुरंग गोथाई बेस किस देश में स्थित है? स्विट्जरलैंड में स्थित है। मेसेटा का पठार किस देश में अवस्थित है? मेसेटा का पठार स्पेन में स्थित है। नेक्स्ट आते हैं पर्यावरण एवं जैव विविधता के बारे में देखा जाए। किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिस पर्यावरण सम, समर्थन कर सकता है कहलाती है वन क्षमता कहलाती है। किसी निश्चित क्षेत्र में प्राणियों की संख्या की सीमा जिसे पर्यावरण समर्थन कर सकता है क्या कहलाती है? वन वन क्षमता कहलाती है। कौन सा एक पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी के सबसे अधिक क्षेत्र में फैला हुआ है? जलीय पारिस्थितिक तंत्र सबसे ज़्यादा फैला हुआ है। एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण सत्र, एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में हस्तांतरण के बाद होती है, घटती है। एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर में हस्तांतरण के बाद क्या होती है? घट जाती है। पारिस्थितिकी निकाय में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या है? सौर ऊर्जा। एक साधारण समुद्री आहार श्रीलंका का श्रृंखला का सही क्रम क्या है? डायट, क्रेस्टेशिया और हेरिंग है। एक साधारण समुद्री आहार श्रृंखला का सही क्रम क्या है? डायटम है, क्रेस्टेशियाई और हेरिंग है। दस प्रतिशत नियम किससे संबंधित है? ऊर्जा का खाद के रूप में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक पहुंचना है। पारिस्थितिकी तंत्र क्या है? पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है किसको? सर्वाहारी को प्राप्त है। पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त है सर्वाहारी को। समुद्री वातावरण में मुख्य मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं कौन? फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स यह समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं। घास स्थलों में वृक्ष पारिस्थितिकी अनुक्रमण के अंश के रूप में किस कारण जो है घासों को प्रतिस्थापित नहीं करते हैं? तो जल के सीमाओं एवं आग के कारण वो प्रतिस्थापित नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट आते हैं हम लोग भारतीय अर्थव्यवस्था के बारे में देखा। इसमें क्वेश्चन है अटल नवोन्मेषण मिशन जो है ए I am किस विभाग की प्रमुख पहल है? नीति आयोग की है। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री होते हैं। इससे पहले योजना आयोग था जो 2014 में इसको समाप्त कर दिया गया, 2015 में स्टार्ट किया गया नीति आयोग को। नेक्स्ट है नीति निजी क्षेत्र के साझा कोषों जो है म्यूचुअल फंड को भारत में अनुमति मिली कब? उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में इसको भारत में अनुमति मिल गई थी म्यूचुअल फंड को। समितियों में से किसने मात्र पोषक तत्वों की आवश्यकता के आधार पर गरीबी रेखा का निर्धारण किया है? अलग समिति ने किया है। ट्रैवल एंड टूरिज्म प्रतियोगितात्मक सूचकांक जो है टी टी सी आई जारी किया जाता है, विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। विकास अनुवीक्षण और मूल्यांकन कार्यालय जो दीर्घकालिक नीति का अनुवीक्षण करता है किस कार्यालय के अंतर्गत आता है? नीति आयोग के अंतर्गत आता है। बुलक कैपिटलिस्ट बैल पूंजीपति किसे कहा जाता है? उन किसानों को कहा जाता, उन किसानों को जिनके पास कुछ साधन तो है पर धनाढ्य नहीं है। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी के रूप में पंजीकृत किए जाने वाले सूक्ष्म वित्तीय संस्थान किसके द्वारा विनियमित होते हैं? वाणिज्य मंत्रालय के द्वारा। यदि आय में वृद्धि के साथ कर के रूप में संग्रहित आय का प्रतिशत स्थिर रहता है तो क्या कहलाता है? अनुपातिक कहलाता है। ई बीज संबंधित है किससे? सरकारी सेवाओं की पहुंच हेतु एकल द्वार प्लेटफॉर्म से संबंधित है। द्रव्य की पूर्ति यथावत रहने पर यदि द्रव्य की मांग में वृद्धि होती है तो ब्याज की दर क्या होगी? वृद्धि हो जाएगी, ब्याज की दर में वृद्धि हो जाएगी। नेक्स्ट आता है क्या? तो सामान्य विज्ञान एवं तकनीकी के बारे में देखते हैं। कोलेस्ट्रॉल का असामान्य स्तर संबंधित होता है धमनी के, धमनियों के कठोर हो जाने से होता है। प्रकाश संश्लेषण में सूर्य के प्रकाश की कौन सी रश्मियों का पर्णहरित द्वारा सर्वाधिक उपयोग किया जाता है? लाल का किया जाता है। इन्फ्लुएंजा रोग होता है विषाणु वायरस से होता है इन्फ्लुएंजा रोग। अच्छे उत्सर्जक अच्छे अवशोषक भी होते हैं, यह कथन किस पर आधारित है? प्रीवोस्ट के ऊष्मा विनिमय के सिद्धांत पर आधारित है। प्रीवोस्ट के ऊष्मा विनिमय के सिद्धांत पर आधारित है। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला हाइपोविलयन जलीय विलयन है सोडियम थायोसल्फेट का। अपमर्जक क्या है? अपमर्जक साबुन है। डिप्थीरिया और इन्फ्लुएंजा का कारण क्या है? क्रमशः जीवाणु और विषाणु है डिप्थीरिया और इन्फ्लुएंजा का। चूहों को मारने की दवा कौन है? Zinc phosphate. रबर को कड़ा करने के लिए क्या मिलाया जाता है? गंधक को मिलाया जाता है।
वायु शक्ति यानी विंड पावर में ऊर्जा का कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? गतिज ऊर्जा। नेक्स्ट क्या है? शिक्षा एवं बाल मनोविज्ञान को देखा जाए। डीएलएड और बीएड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन फिर भी इसे कवर किया जाता है। विभिन्न वस्तुओं के मध्य, विभिन्न वस्तुओं के मध्य समानता अथवा विभिन्नता को समझने के लिए योग्यता को गिलफोर्ड ने क्या नाम दिया है? संबंध नाम दिया है। गिलफोर्ड ने क्या नाम दिया है? संबंध। गार्डनर के बहुवृद्धि सिद्धांत के अंतर्गत स्थानिक चित्रों को मानसिक रूप से परिवर्तित करने की क्षमता क्या कहलाती है? स्थानिक बुद्धि कहलाती है। व्यक्ति के जन्म से परीक्षा देने के समय तक की आयु क्या कहलाती है? वास्तविक आयु। भौतिक वस्तुओं की कार्यप्रणाली को समझना एवं उनका संचालन करना किस प्रकार की बुद्धि की क्रिया है? मूर्त। प्राथमिक योग्यताओं के सिद्धांत का प्रतिपादन थर्स्टन ने किया है। गालमैन ने सांवांगिक बुद्धि तत्वों को कितने भागों में बांटा है? चार भागों में। एक विषय या परिस्थिति में शिक्षा, सीखा गया ज्ञान किसी नवीन परिस्थिति या विषय को सिखाने में सहायता करता है। अधिगम का हस्तांतरण है सकारात्मक। अंतः दृष्टि कभी पूर्व दृष्टि व कभी पश्चात दृष्टि होती है। यह कथन किसका है? वुडवर्थ का है। निगमनात्मक एवं अगणात्मक चिंतन किस अवस्था में घटित होता है? मूर्त मूर्त संकरी, संक्रिया अवस्था में घटित होता है। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक संरचना को उल्लेखित करने वाली शब्दावली कौन है? स्कीम है। नेक्स्ट आता है संप्रेषण एवं संचार को देखते हैं हम लोग। जो जब दो व्यक्ति आपस में आमने सामने संचार करते हैं तो उसे कहते हैं क्या है? अंतर्व्यक्तिक संचार कहते हैं। विश्लेषण की एक इकाई को कंटेक्ट की श्रेणी में रख, रखने को क्या कहते हैं? कोडिंग कहते हैं। वह संचार जो संस्था के विभिन्न विभागों के विभिन्न स्तरों पर कार्यरत अधिकारियों व कर्मचारियों के बीच होता है, वो क्या होता है? विकरणीय संचार होता है। संचार दो या दो से अधिक लोगों द्वारा तथ्यों, विचारों विचारों और भावनाओं को आदान प्रदान करता है। संचार की यह परिभाषा दी थी किसने? जॉर्ज टेरी ने दी थी। अध्यापक द्वारा श्यामपट्ट पर लिखा गया कार्य संचार का कैसा माध्यम है? दृश्य माध्यम है। संकेत विज्ञान में अस्पष्टता को माना जाता है क्या? अभिसूचक संप्रेषण। प्रबंधक संस्था के लक्ष्यों, उद्देश्यों, नीतियों, आदेशों, कार्यक्रमों के बारे में कर्मचारियों को अवगत कराता है, संप्रेषण के माध्यम से अवगत कराता है। संगठन के कर्मचारी, संगठन के कर्मचारी जब अपनी बात अपने अधिकारी तक अधिकारी तक ऊपर के स्तर की ओर पहुंचाते हैं तो उसे क्या कहते हैं? ऊर्ध्वमुखी संचार कहते हैं। मोबाइल द्वारा संक-, मोबाइल द्वारा संदेश प्रसारित करना किस प्रकार का संप्रेषण है? यांत्रिक संप्रेषण है। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में कुछ सार्थक चिन्हों, संकेतों या प्रतीकों के माध्यम से विचारों या भावनाओं का आदान प्रदान करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? संचार कहते हैं। नेक्स्ट क्या आता है? खेलकूद। इसमें क्वेश्चन है कि टेनिस के चार ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं, कौन कौन? ऑस्ट्रेलियन, फ्रेंच, विंबलडन और यूएसए होता है। ऑस्ट्रेलियन ओपन, उसके बाद फ्रेंच, उसके बाद विंबलडन, उसके बाद यूएसए होता है। फ्रेंच ओपन कब शुरू हुआ था? तो फ्रेंच ओपन बता दें अठारह सौ इक्यानवे में शुरू हुआ था। इसे रोनाल्ड गैरोस टूर्नामेंट के नाम से जाना जाता था फ्रेंच ओपन को। और विंबलडन सबसे पुराना जो है विंबलडन है, पुराना सबसे ज़्यादा, यह जो है 1877 में ही शुरू हो गया था। यह grass court tennis grand slam इन चारों टेनिस स्पर्धाओं में सबसे पुराना है। आमतौर पर यह जून में तीसरे सोमवार को किया जाता है विंबलडन। और उसके बाद आता है यूएस ओपन, यह अठारह सौ इक्यासी में इसकी शुरुआत होती है। यह अगस्त में आखिरी सोमवार से शुरू होता है और सितंबर के दो सप्ताह तक चलता है। और ऑस्ट्रेलियन ओपन जो है 1905 में शुरू होता है। यह टूर्नामेंट हर वर्ष जनवरी के पखवाड़े में मेलबर्न में आयोजित किया जाता है। देवघर ट्रॉफी किस खेल से जुड़ी है? क्रिकेट से जुड़ी है देवघर ट्रॉफी। लियोनेल मेसी किस खेल के प्रसिद्ध प्लेयर है? फुटबॉल के। लिन डैन और ली चोंग वेई किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं? बैडमिंटन के हैं ली डैन और Lee Chong. Durand cup football की स्थापना कब होती है? अठारह सौ अट्ठासी में सर मोर्टिमर डुरंड के द्वारा की गई थी। अठारह सौ चौरासी से लेकर अठारह सौ चौरानवे तक भारत के विदेश सचिव थे यह। वॉकर कप किस खेल से संबंधित है? वॉकर गोल्फ से संबंधित है वॉकर। नेक्स्ट आता है कृषि। विश्व के कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण किसके प्रस्तुत, किसने प्रस्तुत किया था? तो डी हिटलिसी किए थे। विश्व के कृषि प्रदेशों का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया था? डी हिटलसी। जमीन पर फैलने वाली सब्जियों का व्यापारिक कृषि क्या कहलाती है? ओलेरीकल्चर कहलाती है। यरवा क्या है? पराग्वे में एक चाय सदृश झाड़ी है यह। एक कौन सी कृषि प्रणाली, वह कौन सी कृषि प्रणाली है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो रोपण कृषि उसको कहते हैं। विषुवत प्रदेश में कपास की खेती को क्या नहीं की जाती है? विषुवत प्रदेश में कपास की खेती क्यों नहीं की जाती है? तो अधिक वर्षा के कारण नहीं की जाती है। विश्व में सबसे अधिक जूट उत्पादक क्षेत्र कौन सा है? गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टाई क्षेत्र है।
विश्व प्रसिद्ध उलंग किस्म की चाय किस प्रदेश में पैदा होती है? ताइवान में। विश्व के कुल धरातल क्षेत्रफल का कितना भाग कृषि कार्यों में लगा हुआ है? ग्यारह प्रतिशत। गेहूँ की खेती के लिए कौन सी जलवायु सबसे उपयुक्त है? समशीतोष्ण सबसे ज़्यादा उपयुक्त है। विश्व में सबसे उत्तम स्वाद वाला कहवा किसे माना जाता है? मोचा कहवा को माना जाता है। नेक्स्ट आता है क्या है? कंप्यूटर ज्ञान, इसको कवर किया जाए। एस एम टी पी का पूर्ण रूप क्या है? इसका फुल रूप है सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है। डिजिटल इमेज को स्टोर करने के लिए आमतौर पर किस फाइल फॉर्मेट का उपयोग किया जाता है? जे पी ई जी का प्रयोग किया जाता है। कोबोल नामक कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा का आविष्कार किसने किया था? ग्रेस हॉपर किए थे। कंप्यूटर नेटवर्क ने कंप्यूटर नेटवर्क में राउटर का प्राथमिक कार्य क्या होता है? कई नेटवर्क को एक साथ जोड़ना। टी एफ टी का पूरा नाम क्या है? तो देखिए ट्राइबल फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है इसका। एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? दस सौ चौबीस बाइट के बराबर। कंप्यूटर सिक्योरिटी से संबंधित फायरवॉल का उद्देश्य क्या है? किसी नेटवर्क तक अनधिकृत होता है, अनरिजर्व पहुंचने और रोकना होता है उसका। यूआरएल का कुल यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूनिफॉर्म रिसोर्सेज लोकेटर होता है। फाइल फॉर्मेट जो है पीडीएफ का पूरा नाम क्या था? पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट होता है। प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन-कौन से होते हैं? Control unit, memory unit and ALU यानी अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है। जीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? ग्राफिक प्रोसेसिंग यूनिट होता है जीपीयू का फुल फॉर्म। नेक्स्ट और लास्ट सेशन क्या आता है? विविध। कुई एक दक्षिणी पूर्वी द्रवीय भाषा है जो मुख्य रूप से बोली जाती है कहाँ? उड़ीसा राज्य के कंध समुदाय के द्वारा बोली जाती है कुई। यांगली उत्सव किससे संबंधित है? यह अच्छी फसल और समृद्धि के लिए प्रार्थना करने के लिए है। यह तीवा जनजाति द्वारा मनाए जाने वाला एक फसल उत्सव है। तीवा जनजाति पूर्वोत्तर भारतीय राज्यों असम और मेघालय में रहने वाला स्वदेशी समुदाय है। पृष्ठ नंबर एक सौ सैंतीस पे चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन है कि कांवर यात्रा क्या है? तो श्रावण मास के दौरान शिव भक्तों द्वारा गंगा नदी पर पवित्र गंगा नदी का जो है पवित्र जल लाने के लिए यह वार्षिक तीर्थयात्रा किया जाता है, कांवड़ यात्रा। वैदिक काल में जो है वैदिक काल में रस राज्य क्या था? तो दस राजाओं का संग्राम था। प्रेम वाटिका के लेखक कौन है? रस खान है। भृत्र भृत हरिशास्त्र के लेखक कौन है? भृत हरिशास्त्र के लेखक है भर्तृहरि है।
सितार और वीणा पर बजाए गए एक स्वर किसमें अंतर होता है? गुणता में इसके अंतर होता है। किस शास्त्रीय नृत्य का नाम उस गांव के नाम पर पड़ा जिसका जन्म हुआ था? कुचिपुड़ी में। किस शास्त्रीय नृत्य का नाम उस गांव के नाम पर पड़ा जिसका जन्म हुआ था? कुचिपुड़ी। सतारिया किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? असम का है। सतारिया किस राज्य का है? असम का है। प्रसिद्ध जो है नकाबलेश्वर नका बिलबरा त्योहार किस राज्य का उत्सव है? प्रसिद्ध नकाबले नका बकबेलरा नका बकबेलरा त्योहार किस राज्य का है? यह ओडिशा राज्य का है। वैसे हम लोग ने इसका सार संग्रह कंप्लीट किया। नेक्स्ट जो सेशन आएगा इसका संपूर्ण हम लोग करंट अफेयर लेके आएंगे, संपूर्ण बुक का लेके आएंगे।